Hello guys, welcome back to new video. आज दोस्तों हम आपको इस वीडियो में लेके आए हैं दो नोटिफिकेशन और एक अपडेट जो कि IGNOU की तरफ से किया गया है। सबसे पहले आपने अगर जनवरी 2021 में री रजिस्ट्रेशन करवाया है तो उसका अपडेट जारी कर दिया गया है। यानी आपने जो सब्जेक्ट सिलेक्ट किए थे वही सब्जेक्ट कोड आपके अपडेट कर दिए गए हैं। अगर सब्जेक्ट कोड आपके गलत हैं तो आपको Regional center जाना होगा, वहाँ से आपको चेंज कराना पड़ेगा। और नेक्स्ट नोटिफिकेशन के बारे में अगर हम बात करें तो जोरहाट Regional center की तरफ से अपडेट जारी किया गया है, नोटिफिकेशन जारी किया गया है। इसमें बताया गया है कि जो भी गवर्नमेंट या प्राइवेट यूनिवर्सिटी कॉलेज हैं या कोचिंग इंस्टीट्यूट हैं या जोरहाट के सारे स्टडी सेंटर हैं, तो 28 अप्रैल से लेकर के 12 मई तक जोरहाट स्टडी सेंटर सारे कॉलेज इंस्टीट्यूट सब बंद कर दिए गए हैं और 12 मई तक के लिए बंद कर दिए गए हैं। और अगर हम बात करें दूसरी नोटिफिकेशन के बारे में तो इसमें जो है सेंटर जो बंद हुआ है तो उसके स्टूडेंट के सपोर्ट के लिए कुछ नंबर्स अपडेट किए गए हैं। यानी अलग-अलग क्वेरी के लिए नंबर अपडेट किए हैं। अगर एडमिशन से रिलेटेड कोई दिक्कत है स्टूडेंट को इन नंबरों में कांटेक्ट कर सकते हैं। अगर बुक्स से रिलेटेड इशू है तो इन कॉन्टैक्ट नंबरों में आप सपोर्ट क्लिक कर सकते हैं, कॉल कर सकते हैं डायरेक्टली। अगर आपको ऑनलाइन काउंसलिंग सेशन से रिलेटेड कोई आपको दिक्कत आ रही तो इन नंबरों में आप कांटेक्ट कर सकते हैं। अगर असाइनमेंट से रिलेटेड कोई दिक्कत परेशानी आ रही तो आप इन नंबरों में कांटेक्ट कर सकते हैं, वहां से जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। यानी जोरहाट स्टडी सेंटर जो है आपका 28 अप्रैल से लेकर के 12 मई तक के लिए क्लोज है। अगर नेक्स्ट नोटिफिकेशन के बारे में बात करेंगे, पहले हम इस, इस नोटिफिकेशन के बारे में आपको बता चुके हैं, लेकिन दोबारा से बता रहे हैं कि जो हमारे असाइनमेंट सबमिशन की लास्ट डेट है वो बढ़ा करके 31 मई कर दी गई है। यानी आप असाइनमेंट आराम से बना करके 31 मई के अंदर अपने असाइनमेंट को सबमिट कर सकते हैं। और पहली बात, ये जो हमारी IGNOU की ऑफिशियल वेबसाइट है इसमें इस नोटिफिकेशन का अपडेट नहीं किया गया है। तो बहुत सारे स्टूडेंट की क्वेरी ये है कि ये अपडेट अभी हमारी जो IGNOU की वेबसाइट है उसमें क्यों नहीं दिख रहा है, तो उसमें नहीं ये, ये अपडेट नोटिफिकेशन शो हो रहा है। और नोटिफिकेशन ये जो है, जो स्टडी सेंटर है उनकी वेबसाइट जो है उसमें नोटिफिकेशन में ये चीज़ें बताई गई हैं। नेक्स्ट नोटिफिकेशन है DECE project के रिपोर्ट जो है आपको दोबारा Re-Submit करनी पड़ेगी। Re-Submit के लिए ये अपडेट जारी किया गया नोटिफिकेशन कि आपको DECE के जितने भी स्टूडेंट हैं, प्रोजेक्ट मोड हैं, तो उनको जो है आपको दोबारा से आपको सबमिट करने पड़ेंगे प्रोजेक्ट रिपोर्ट। उसमें से वन थाउजेंड रुपी जो है आपको विड्रॉ डिमांड ड्रॉप आपको IGNOU से कराना पड़ेगा। यानी आपको दोबारा से डी ई सी ई के जितने भी स्टूडेंट हैं वो अपने प्रोजेक्ट रिपोर्ट Re-Submit कराना पड़ेगा, जिससे आगे वो हो पाएंगे। उसकी जो कि लास्ट डेट है submission project of report D E C E zero four इकतीस मई दो हज़ार इक्कीस है। यानी इकतीस मई दो हज़ार बीस के बीच में आप जो है अपना D E C E zero four का प्रोग्राम जो है वहाँ से प्रोजेक्ट रिपोर्ट आप इकतीस मई के अंदर अंदर आप जमा करवा सकते हैं, सबमिट करवा सकते हैं। तो ये सारी है, यानी खन्ना Regional center के, चंडीगढ़ Regional center, जितने भी सारे रीजनल Centre हैं उसमें दिया गया है कि कौन कौन से रीजनल centre.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
अगर आपको Assignment में दिक्कत हो रही है, गाइडलाइंस आपके अलग-अलग स्टडी सेंटर या अलग-अलग Regional center की तरफ से अलग-अलग नोटिफिकेशन जारी किया गया है, तो वहाँ से आप चेक कर सकते हैं। इसी तरीके की लेटेस्ट नोटिफिकेशन के लिए हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें और शेयर करें।